वाड़ी नगर परिषद की ओर से निर्माण हुए अमर जवान शहीद स्मारक खंडर बना है। शिवाजी महाराज के जीवन पर बनाए गए चित्र झाड़ियों में फंसने से उसे कौन बाहर निकालेंगे, यह सवाल उठ रहा है। नगर पालिका की अनदेखी का शिकार बना है स्मारक।
बताया गया कि 2019 में इस स्मारक के लिए नगर परिषद ने बनाने का फैसला लिया। करीब 18 लाख की लागत से बना स्मारक आज हाईवे की जगह पर आने से विवादित है, जिसके कारण नगर परिषद भी ध्यान नहीं दे रही है। तत्कालीन मुख्य अधिकारी जुम्मा प्यारेवाले के कार्यकाल में यह स्मारक बना। हाईवे की जगह पर स्मारक कैसे बनाया गया, बिना अनुमति के स्मारक पर लाखों का खर्चा कैसा किया गया, यह सवाल रिपब्लिकन सेना के प्रदेश अध्यक्ष सागर डबरासे ने किया। डबरासे ने इसकी जानकारी सूचना के अधिकार के तहत हासिल करने पर स्मारक का सत्य बाहर आया। शिवाजी स्मारक बनाने के लिए विरोध नहीं है, लेकिन हाईवे के बिना अनुमति के लाखों का बेफिजूल खर्चा कर हाईवे ने यदि तोड़ा तो लाखों के खर्च का जिम्मेदार कौन, यह सवाल डबरासे ने करते हुए इसकी जांच कर दोषी अधिकारियों पर कार्रवाई की मांग की। इस स्मारक में बिजली पानी के लिए बोरवेल बनाया गया, लेकिन अब कचरे में बंद पड़े हैं। इस स्मारक में शिवाजी महाराज के जीवन पर छह चित्र बनाए गए। पूरा स्मारक झाड़ियों में तब्दील हुआ। बताया गया कि स्मारक का 10 फीट तक हिस्सा हाईवे आता है, कभी भी टूट सकता है। सूचना अधिकार के तहत मिली जानकारी चौंकाने वाली है। जब हाईवे में जगह है तो उस जगह पर बिना अनुमति के नगर पालिका ने निर्माण कैसे किया? तत्कालीन मुख्य अधिकारी जुम्मा प्यारेवाले ने इस काम का निर्माण किया। ठेकेदार को इसका कुछ भुगतान किया गया, कुछ भुगतान बाकी होने की जानकारी है। अब इस मामले को मुख्य अधिकारी डॉक्टर विजय देशमुख देखेंगे। स्मारक के फाइल की पढ़ाई कर ठेकेदार का भुगतान नहीं करेंगे। स्मारक नियमों में है या नहीं, इसकी जांच करेंगे। मेरे कार्यकाल में स्मारक बना नहीं, स्मारक का भुगतान रोका है, जांच करके जानकारी देंगे, ऐसा डॉक्टर विजय देशमुख मुख्य अधिकारी नगरपालिका वाड़ी ने कहा है। वाड़ी से INBCN news के लिए सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।